प्राइम टेवी वक्त हो गया है 75 जिले की 75 बड़ी खबरों का बदायू में युवक की गोली मार कर हत्या पिता के सामने कनपटी पर किया फायर खेट की रखवाली करने गया था कानपूर में मुंडन से लोड़ती कार नहर में गिरी पुल तोड़ कर पानी में बह गई कार रात के अंधेरे में ग्रामडों ने बचाई तीन जाने नौमी में सिधी रात्री मा की पूजा लकनओ के मंदिरों में भक्तों की भीड मातारा सुबब से पहुचे सरथ धालू लकनओ में खाना बनाते समय सिलेंडर फटा एक की मौँच चौदा लोग घायल सीम योगी ने कन्याओं के पाओ धोए नौमी पर चुनरी उढ़ाई और खुद परोस कर भोजन कराया उपहार देकर की विदाई ट्रेक्टर ट्रॉली में सवारिया ढोई तो कटेगा चलान दो से बारा क्टूबर तक चल रहा विशेश सडक सुरक्षा सब्ता बिजनौर में पल्टी उत्राखंट परिवहां निगम की बच्छ है लोग घायल यात्री बोले फोन पर लगा थचालक बल्या में पूजा पंडाल अगनी सुरक्षा मानक में फिल सभी को दिया गया नोटिस जिले में 362 वन नगर में 17 बड़े पंडाल जौनपूर में 48 घंटे से धरने पर बैठी गर्वती पत्नी धोके बाज पती चौकट पर कर रही इंतिजार ससुराल वाले फराद गाजियाबाद में नामी बदमाज सीता गिरफतार 9 माई को कलेक्शन एजेंट से लूटे थे 6.88 लाग 5 साथी पहले हो चुके गिरफतार पदोई दुर्गा पूजा अगनी कांड में मृतिकों की संख्याद 6 हुई 69 मरीजों का इलाज जारी अभी भी कई मरीजों की हालत नाजो मेरक में इंटरनेशनल मुबाइल तसकर शरत गोसौमी गैंग के 3 सदस गिरफतार मुबाइल के पार्ट्स अलग करके करते थे सप्लाई जानपूर में एक भी ट्रॉली का नहीं है रजिस्टेशन कानपूर में हादसे के बाद हरकत में प्रशासन सापा एमेल ने ताहिर खान के लिए दोहरी मुसीवत प्रतिबन के बावजूल पशु बाजार चलाने पर निरस्त होगा लाइसंस देवर्या में फर्जी प्रमाणपत्र नौकरी कर रहा प्रधाना अध्यापक बरखास दर्जुई एफाई आर गाजीपूर में डीयम और एस्पी ने देर रात किया पैदल गस दुरगापूजा पंडालों की सुरक्षा का लिया जाएजा कानपू ट्रेक्टर हादसे के बाद भी राइबरेली पुलिस प्रिसासन सुस्त पचास लोगों को ट्रॉली में बठा कर सड़क पर दोड़ा रहा ट्रेक्टर बिजनौर में दशेरों को लेकर दिखा भाई चारा मुस्लिम कारीगर तयार कर है रावर्ण कुम्ब करण और मेगनाद के पुतले मेरट में गन्ने का रेट 600 रुपे कुन्टल मांगा पश्चिम प्रदेश मुक्त मूर्च अलग-अलग जिलों में रेट बढ़ाने को लेकर करेगा आंदोलन बुलंद शेहर में जम्मुतवी एक्सप्रेस की बोगी पत्री सूत्री डेड़ घंटे तक दिल्ली हावडा रे मार्ग रहा बाधित इटावा में किसानों का एलान त्योहार खटना इस्तल पर मनाएंगे सूत मिल के खिलाफ 17 दिन से जारी है किसानों का धरना महराज गंज में कार चालक की चाकुगोध कर हत्या गोरकपुर से कर लाए थे कार हत्यारों का नहीं लगा सुराग आग्रा के पिनाहट में दुरगा पंडाल में वेक्ती की मौत नास्दे नास्दे अचानक गिरा लोग समझते रहे कि माता को मत्था टेक रहा है मिर्जापूर में ड्यूटी पर तना सिपाही की मौत बिंधिया चल नवरात्री मेला में लगाई थी ड्यूटी अचानक बॉडी में होने लगा थदर्द हापुड में बुद्वार को होगा रावर देहन ग्यारा स्तलों पर ड्रोन से की जाएगी निग्रानी चार जोन में पंद्रा सो जवान तैनाथ अम्बेट कर नगर में पुलिश टीम को मिली बड़ी सफलता वैद शराप के साथ तीन अभ्यूक्तों किया गिरफतार बलिया में जिला प्रिसासन स्वास बिभाग का तालिबानी फर्मान स्वास बिभाग की खबर करने पर पत्रकारों पर लगाई रो हर दोई में ट्रकी टककर से बाइक सवार की मौत सूसना पर पहुची पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेजा लखेंपूर खीरी में उप्चुनाओ की तारीक का ऐलान गोला बिधान स्वास सीट पर तीर नवंबर को होगा मतदान सीटापूर मजदूरों के शर्ट के आगे जुका मिलप्रशासन मिलप्रशासन ने मजदूरों के शर्ट मान कर मुआफ़ा देने की कही बाइ अलिगड में एम्यू में 35 सालों से शबीर हिंडू छाचात्राओं को नवरात्र में फिरी में कराते हैं फलहार संप्रदाई सोहर्द की दे रहे हैं मिशाल अमेठी में नवरात्री की धूम दिल्ली और मुंबई से आये कलकारों ने किया माता रानी का जगराता सारी रात खुसी और भक्ती से जुमे लोग अलिगड में C.A.N.RC के विरोट के दौरान दिल्ली में हुए 2K.ROP वसीम को दिल्ली पुलिस ने किया गिरफतार आयोध्या में शार्दी नवरात्री के पंचायट चुनाव की चुनावी सरगर्मी तेज एक्सन मोड में दिखे नगर पंचायट के चेयर में आलिगड में आयोजित हुआ महारिशी वाल मिकी महस्तों मेला समिती का प्रेस वारता में सरसती विशाल सर्मर है मजूद और अया में मुलायम सिंग यादो की फोटो रखकर सपाकार करता हो निकिया हवन पूजन अच्छे स्वास के लिए की प्रातना अलिगड में रावर देहन को लेकर प्रशासन सक्त डिया में सेसपी ने किया रावर देहन कारगर मिस्तल का निरिक्षण बांदा में भी दिखा नवरातरी की धूम जिले में सबसे प्राचीन देवी जोगनी मंदिर में हजारों की संख्या में उम्रेश्ट धालू बुलंद शहर में चचेरे भाईयों की सिर कलम करके हत्या संबल में मिला धर हत्या में डिल्ली पुलिस का जवान शामिल चंदौली में तीन माँ बाद भी हत्यारों की गिरफतारी नहीं होने से परिजन भैबीत परिजनों ने एस्पी से लगाई नियाय की गुहर बुलंद शहर में पुलिस की शातिर चोरों सोई मुटभेड प्रॉस फाइरिंग में दो अभ्यूक्त गिरफतार गाजियाबाद में बेखोप बदमासों ने दिया लूट की घटना को अंजाम मोटर साइकल सवार बदमासों ने हत्यारों के बल पर किया लूट गोंडा में नवरात्री में सभी देवी मंदिरों में देखने को मिल रही है भक्तों की भारी भीड कन्या भोज का भी किया गया योजन हरदोई में दोरे हत्याकान के फरार आरोपी पुलिस मुट भेड में हुआ गिरफतार आरोपी के पास से तमंचा और कार्तूज बरामत कानपुर में स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स का निरिक्षड करने पहुचे मंत्री मंत्री के निर्मार कमपनी मेच पील की भी उन्हों जमकर की तारिफ हर दोई में राम लीला के मंच पर हुआ फूहर डांस फिल्मी गानों के धुन पर नाची कलकार निर्ट कोले का लोगों में नराजगी लखनव में रंगदारी मांगने वाले फरजी भाजपा नेतागिर अफ्तार सरकारी विभागों में तनात अफसरों से मांगी जा रही थी रंगदारी हर्दोई में सट्टे बाजो को चड़ा सफेद पोश बनने का शौक सट्टे बाज शुभम गुपता की सफेद पोश बनने को हैं आतुर कानपूर में पुलिस का दिखा मानवी चहरा इंस्पेक्टर ने दिया शब को कंधा खाकी ने कंधा दे पहुचाया घाट महराज गंज में निर्माडा धीन मंदिर का छट गिरने से एक बृद्धी की मौत पांच घायल परजनों करोरो कर बुरा हाल मैनपूरी में राम लीला मंचन का हुआ शुभारम विधायक प्रतिनिधी अंकुर अगिनोत्री ने फीता काट कर किया मंचन का शुभारम महराज गंज में पोख्रे में डूबे भाई बेहन की मौत घटना की जानकारी मिलते ही परिवार में मचन को हुराम मैनपूरी अवैद अतिक रमड के खिलाफ चला प्रिशासन का हंटर बुल्डोजर से हटाये गया अतिक रमड प्रियाग राज के कटगर में केदारनात मंदिर में विराजी मूर्तियों से सजी मादूरगा पूजा पंडाल में आने वाले भक्तों का आकरसन का केंद्र बना मैनपूरी में मुलायम सिंग्यादों की लंबी उम्री की कामना सपा के पदाधी कारियों एवं कारकरताओं ने की हवन कर पूजा अर्चना प्रियागराज में भक्तों ने ऑनलाइन के जरीय किया मा कल्याडी का दरसन मा के दरसन पूजन के लिए दूर दरास से आते हैं श्रत धालू सपा संरक्षन मुलाएम सिंग यादों के लिए भगवान की शरण में सपाई सपाकारकरतों ने हवन पूजन के साथ मजार पर चड़ाई चादर साज़ापूर नगर के मंदिरों में धूमधाम के साथ मनाया गया दुरगा महसौ बंगाल से आए पुजारियों ने कराया पूजा राइबरीरी में इस पूल के दो छात्रों को गुजर गैंग के लोगों द्वारा बीरहमी से की गई पिटाई पिटाई के बाद मौके से हो गए फरार प्रतापगड में गैर इरादतन हत्या का केश पोस्माटम के बाद घर आया तो परजनों ने अंतिप्जन्सकार से किया इनकार राइबरेली में एस डियम वा सीयो के नेतरुत में आतिश बाजी का सामान बनाने वालों के ठीकानों पर छापे मारी की गई सयुक्त टीम ने की चेतावनी गाजियाबाद में भाजपा को लगा जटका नगरपाली का चेयरमेन मनोज थामा आरेलडी में हुए शामिल राइबरेली में कॉंग्रेस के भारत जोड़ो अभियान को लेका निकाली गई रैली स्रावस्ती में नवरात्री अश्टमी के महागोरी आरती में भक्तो का उम्ड़ा जनसला मा भक्तो ने स्रद्धा से देवी मा की उतारी आरती राइबरेली में दबंगो के मकान वासड़क पर किया कबजा पिल्ट परिवार ने किया विरोत तो परिवार का होना पड़ा खून से लगपर अलिगड में पुलिस ने चिता से अधजला शव उठा कर पोस्ट माटं के लिए भेजा महिला की मौत पर माई के वालों ने जताई अनुहोनी किया शंका और अईया में जाडियों में फसा मिला शव सब मिलने से छेतर में मचा हड कंप सुचना पर मौके पर पहुची पुलिस ने शव को निकाला बाहर बलरामपूर में महिला कॉंच्टेवन ने की आत्मातिया परिवारिब विवाद के चलते महिला आरक्षी ने की आत्मातिया जाथ मुझुती पुलिस डेवरिया में सीएमो आफिस के बाबु का गूस मागने का वीडियो हुआ वाइरल क्लेम बनवाने के नाम पे रुपे मांगता नजर आया बाबु हमेरपुर में दबंगो ने यूवक पर जम कर चला ही लाथिया मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया में हुआ वाइरल कानपूर आउटर के कोठी घाट पन नहाने के दौरान छे लोग डूबे सूचना पर पहुचे गोता खोर वा पुलिस राहत और बचाव कार जारी कानपूर आउटर के सड़क हादसे के मामले में पुलिस ने ट्रेक्टर चालक राजू निशा समेच चार की खिलाफ दर्श किया मुकदमा स्त्रावस्ती जिले को मिला गोल्डेन बूक ऑफ वर्ड रिकॉर्ड का प्रोवीजिनल प्रमाड पत्र जनपद ने बनाया था हैंड वॉश का वर्ड रिकॉर्ड ग्रेटर नोडा में पुलिस को मिली बड़ी सफलता पुलिस ने भारी मात्रम में अवैद आतिश बाजी के साथ आरोपी को किया गिरफतार 75 जिले की 75 बड़ी खबरों में इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के ले देखते रही है प्रायम टीवी